हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं Polar Form के आपके न्यूमेरिकल्स। पीछे इस वीडियो से मैं आपको न्यूमेरिकल करा के आया हूँ, रिड्यूस करो Modulus एम्पलीट्यूड फॉर्म में न्यूमेरिकल्स लाइक this मैं करा कर आया हूँ। अभी मैं आगे और अलग अलग डिफरेंट टाइप के न्यूमेरिकल्स आपको कराऊंगा। जो स्टार्टिंग आपका है Complex Analysis का, उसमें यही Polar Form से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके आने एक्सपेक्टेड हैं, ठीक है। सो, एक चीज़ मैं चाहता हूँ कि आप ये वाला एक क्वेश्चन जो है आप सॉल्व कीजिए, Argument ऑफ जेड, मुझे कमेंट्स में इसका आंसर बताइए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, हम लोग एक क्वेश्चन देखते हैं कि find the real values of x and y so that this negative three plus i square x square y and x square y plus four i may represent a complex conjugate number, ठीक है। तो जब भी आप कोई क्वेश्चन देखें, लेट से आपने ये टाइप देखा नहीं है इससे पहले, but engineering is all about कि आप कॉन्सेप्ट को कैसे हिट कर रहे हो। आपको बस ये देखना है कि आप देखो क्या बोला है क्वेश्चन में। ये बोला है कि एक z1 है, एक z2, दो कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट हैं। तो कॉन्जुगेट हैं इसका मतलब z1 है, मान लो मैं कहता हूँ x प्लस आई वाई, तो z2 मेरा है सेम वही x और y है, x माइनस आई वाई। अब इस तरह से आप देख रहे हो तो बिल्कुल सिंपल लग रहा है आपको क्वेश्चन कि ठीक है, हम लोग इस तरह से रखेंगे, इक्वेट करेंगे, कुछ वैल्यू आएगी और उसको हम सॉल्व करके x और y की वैल्यू निकाल लेंगे। इक्वेशंस निकलेंगी आपकी एक, सो बेसिकली आपकी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगी, वहाँ से हम निकाल लेंगे। वही चीज़ हमें करनी है। तो फॉर्मुलेट आपको करना पड़ेगी मेथोडोलॉजी, कोई नया क्वेश्चन दिखता है टाइप का तब भी, एंड जो कॉन्सेप्ट है वो रिमेन्स द सेम, बस आपको वो कॉन्सेप्ट अपना घुसाना है मेथोडोलॉजी में, बस। This is what engineering is all about. So z को मैं ले लेता हूँ, this is I x square y, ये मैंने z अपना ले लिया है फर्स्ट। इसको मैं मान लेता हूँ कॉन्जुगेट, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखो, इससे वापस रिटर्न कैसे आऊँगा कॉन्जुगेट से, अगर मुझे रिटर्न आना है, यहाँ से मुझे z में रिटर्न वापस आना है, तो इसके लिए z लिख सकता हूँ कि इसका जो इमेजिनरी पार्ट है माइनस फोर आई, ठीक है, सिंपल है z। ये आपका रियल पार्ट है, ये आपका इमेजिनरी पार्ट है। अब और z भी यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि आई एक्स स्क्वायर वाई, ये दोनों इक्वल हैं। अब इसको फॉर्मुलेट करते हैं, minus three plus i x square y is equal to अभी यहाँ तक I hope सबको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट अब हम लोग क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे इक्वेट करके कि जो रियल टर्म है वो रियल टर्म से, जो इमेजिनरी टर्म है वो इमेजिनरी टर्म से। यहाँ पर जो रियल टर्म है वो ये है नेगेटिव थ्री और यहाँ की रियल टर्म है is equal to x square plus y. So real term real term के इक्वल होगी और मैं कहूँ कि इमेजिनरी टर्म जो कि यहाँ पर है एक्स स्क्वायर वाई और यहाँ पर है नेगेटिव फोर, ये दोनों इक्वल होंगे। अब इधर आप देखो ये वाली इक्वेशन में कि मैं एक्स स्क्वायर को लिख सकता हूँ, इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूँ, that is going to be minus three minus y, ठीक है, माइनस थ्री माइनस वाई, ये मेरी एक्स स्क्वायर की वैल्यू। अब उसको यहाँ पुट कर सकता हूँ, so this will be minus three minus y, y again minus four. अब ये इधर माइनस कॉमन लेके काट सकता हूँ, तो three plus y, y is equal to four, I can say like this, right. अब इसको आगे करिए, three y plus y square, तो अब ये हो जाएगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरह इसको लिख लेते हैं, y square three y minus ये फोर इधर साइड ले आया इक्वल टू ज़ीरो। अब ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई। यहाँ पर इसको सॉल्व करोगे तो आपकी y की दो वैल्यू आ रही है, y आ रहा है एक तो वन या आ रहा है माइनस फोर। अब दोनों के रेस्पेक्टिव मैं x की वैल्यू निकालता हूँ। तो जब मेरा y है वन, आपको ऊपर यहाँ पर दिख रहा है कि मैं सिंपली यहाँ से ही निकाल सकता हूँ y की वैल्यू। इसमें अगर डालूँ x square y equal to minus four, ठीक है, इसी इक्वेशन में डाल देता हूँ, किसी भी एक इक्वेशन में आप डाल सकते हो। यहाँ पर आपका ये y को वन अगर मैंने डाल दिया तो x square आ गया आपका, this will be four, और x आ गया आपका प्लस माइनस टू आई। अब आप देखो ये जो है रियल वैल्यू नहीं आ रही है, इमेजिनरी वैल्यू आ रही है, तो this is not feasible, तो इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे, हम बोलेंगे not feasible, ठीक है, क्योंकि हमें क्या चाहिए, रियल वैल्यू चाहिए। अब हम लोग when y equal to negative four put करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, x square negative four कैंसिल आउट हो गया, x square is equal to one, x is equal to plus minus one. So ये आपका सॉल्यूशन हो गया। Y आपका आया नेगेटिव फोर और आपका x that can be plus minus one, कुछ भी हो सकता है। तो यही आपका क्वेश्चन था, आपको रियल वैल्यूज बतानी थी x और y की। तो x हमारा आ गया, लेट से वन ही ले लो या नेगेटिव वन, y आपका है नेगेटिव फोर, ये आपका आंसर आ गया। तो इस तरह से ये कुछ टाइप का क्वेश्चन हो गया। एक और क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट टाइप का। सो, अब इस क्वेश्चन में क्या है, find a complex number z if argument z plus one is equal to pi by six, argument z minus one is equal to two pi by three. अब इस क्वेश्चन को आप देखिए, विजुअलाइज कीजिए कि मुझे क्या निकालना है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर z निकालना है, ठीक है। अब है क्या कि z को अगर मैं प्लस वन कर दूं, ठीक है, z में प्लस वन कर दूं तो Argument मेरा दे रखा है यहाँ पर पाई बाय सिक्स, ठीक है, ये z plus one late से, और अगर z minus one कर दूं, ठीक है, तो Argument कुछ दिया हुआ है यहाँ पर z minus one के लिए, जो कि एक थीटा, एक एंगल आपको दिया गया है ऑलरेडी यहाँ पर। सो ये डायग्राम कैसे भी बन सकता है डिपेंडिंग ऑन this theta, ठीक है। मैं यहाँ पर सिर्फ एक कॉन्सेप्चुअल वे ले रहा हूँ आपको समझाने के लिए कि किस तरह से होगा। आपको कॉन्सेप्चुअलाइज करना पड़ेगा क्वेश्चन को, तभी जाके आप कोई अगर अलग तरीके में कोई अगर अलग तरीके का क्वेश्चन भी आएगा तो उसको आप हिट करोगे, ठीक है। अब यहाँ पर अब इसको करने का तरीका क्या हो सकता है, आप सोचिए। यहाँ पर मैं सबसे पहले यही कर सकता हूँ कि मैं x और y के मतलब z है जो मेरे पास, z plus one देखूँ पहले क्या बनता है और z minus one क्या बनता है, ठीक है। सो मेरे पास z है जो कि बेसिकली होता है x plus आई वाई। अब z plus one देखते हैं, z plus one अगर मैं करता हूँ z में प्लस वन तो वो कहाँ जाके जुड़ेगा, प्लस वन बेसिकली मैं एक रियल पार्ट ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, रियल पार्ट ऐड कर रहा हूँ तो ये रियल पार्ट में ही ऐड हो जाएगा, तो x plus one हो जाएगा प्लस आई वाई हो गया। अब z minus one कर देते हैं तो z minus one तो हो गया ये x minus one again जैसे पीछे हुआ था, और ये आई वाई हो। Now let's say अब मेरे को ये इसी को लेके जो मेरे को यहाँ पे दिया हुआ है Argument दिया हुआ है z plus one का, that is given as pi by six, this is given, ठीक है। इसका मतलब क्या है, टेन इनवर्स, ठीक है, आपको पता है y बाय x होता है, y मेरा जो है इमेजिनरी के साथ जो है और x जो है रियल पार्ट। अब यहाँ पर इमेजिनरी पार्ट y है और z plus one के लिए देख रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा रियल पार्ट है x plus one, this is equal to pi by six. अब पाई बाय सिक्स आपको पता है कितना होता है, थर्टी डिग्री।
यहाँ से आप देखो y x plus one is equal to, मैं मल्टीप्लाई दोनों साइड कर देता हूँ टेन से लेट से, तो यहाँ पर टेन इनवर्स टेन कट जाएगा और ये टेन थर्टी हो जाएगा। टेन थर्टी की वैल्यू आपको पता ही है जो कि होती है वन बाय रूट थ्री। अब यहाँ पर बेसिक एक इक्वेशन सीधी मैं बना सकता हूँ, so that can be root three y, ठीक है, is equal to x plus one. ये मेरी एक इक्वेशन बन गई। लेट से मैं इसको इक्वेशन नंबर वन दे देता हूँ, ठीक है। सिमिलरली मैं इक्वेशन यहाँ भी बना सकता हूँ, उन दोनों को सॉल्व कर दूंगा तो मेरा कॉम्प्लेक्स नंबर आ जाएगा, ठीक है। करते हैं एक बार इसे भी। Argument z minus one is equal to two pi by three, ठीक है। अगेन सेम देखेंगे, टेन इनवर्स जो है वो है y x माइनस वन, ठीक है, यहाँ पर माइनस वन है और टू पाई बाय थ्री आपका वन ट्वेंटी डिग्री होता है। Then y x minus one, क्योंकि टेन से मैं मल्टीप्लाई दोनों साइड करूंगा और टेन वन ट्वेंटी डिग्री जो है आपका that is root three minus का, ठीक है। अब इसको अगेन हम फॉर्मुलेट कर लेते हैं, y is equal to negative root three x plus root three, ठीक है। अभी इसको और थोड़ा सॉल्व करना है तो आप कर लीजिए। तो this will look like three y, यहाँ पे रूट कर देते हैं हम, माइनस थ्री एक्स प्लस थ्री। अब ऐसा मैंने सिर्फ इसलिए ही किया है क्योंकि वहाँ भी मेरे पास ऊपर ये जो है ना, ये रूट थ्री वाई था, ये रूट थ्री वाई है, ठीक है, बस इसके लिए मैंने किया है। अब सब्ट्रैक्ट कर दोगे क्योंकि आप फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को, आप अगर दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी ना, एलिमिनेट हो जाएगा y। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका फाइनल आएगा, यहाँ पर आप देखो this will be x plus one है और यहाँ पर है ये आपका फाइनल आ जाएगा four x minus two is equal to zero. X की वैल्यू आपकी वन बाय टू आ गई। वन बाय टू को फर्स्ट इक्वेशन में या सेकंड इक्वेशन में कहीं भी रख दो, आप इसको रखो, रख के देखिए क्या आ रहा है आपका वैल्यू। सो रखेंगे three y is equal to one by two plus one, y आपका आ गया रूट थ्री बाय टू। तो आपका जो कॉम्प्लेक्स नंबर जो रिक्वायर्ड था z, that will be equal to one by two plus root three by two i. ये मेरा क्वेश्चन हो गया। सो, ये सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा वेटेज के नहीं रहेंगे। मैंने आपको पांच क्वेश्चन कराए हैं, चार मैंने प्रैक्टिस कराए हैं, एक आपको बोला था कि आप खुद से सॉल्व करके मुझे बताओ। अब इसका आंसर आपका जो फाइनली वो आएगा आपका tan inverse by ten. I hope सबका यही आंसर आ रहा है, तो कमेंट प्लीज़ करके बताओ। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, शेयर करो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। Thanks for watching. Hare Krishna.